So hey guys, Vinay this side, कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करेंगे SSC CGL की expected cut off के ऊपर, ठीक है। तो भाई SSC CGL की कट ऑफ के बारे में बात करने से पहले हम कुछ चार पांच पॉइंट के बारे में देख लेते हैं, जिसके हिसाब से हम एनालिसिस करेंगे कि भाई कट ऑफ क्या हो सकती है एक्सपेक्टेड हमारे हिसाब से, ठीक है ना। सब लोग अपना अपना बता रहे हैं तो हमने सोचा हम भी अपना बता दें एक्सपीरियंस के दम पर। तो भाई पहली चीज़ आप लोगों को पता है, कल हमारा 2021 का SSC CGL का रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। तो कुछ चीज़ें मैंने लिखी हुई हैं, वही पढ़ के मैं आपको बता देता हूँ। 2021 में आपकी जो वैकेंसीज थी वो थी 7541, जिसमें सारे बच्चे लगभग अब वैकेंसीज मतलब ख़त्म हो चुकी है, लोग सेलेक्टेड हो गए हैं। तो आप ये देखो, कई बच्चे अपनी पोस्ट प्रेफरेंस, जैसे कि आपकी पोस्ट हो गई, पीए हो गई, एसए हो गई, इनके लिए वो पोस्ट प्रेफरेंस नहीं देंगे इसमें 2022 वाला जो आपका एग्ज़ाम अभी हुआ है उसके लिए। क्यों नहीं देंगे भाई वो? क्योंकि आप ये देखो, जो 7541 बने हैं उनको कहीं ना कहीं पे अपनी अच्छी पोस्टें मिल गई होंगी, समझ रहे हो ना। तो कई बच्चे ऐसे होंगे जो पीए वगैरह के लिए नहीं देंगे। अब किसी को मिल गई है एक्साइज वगैरह कुछ, तो वो क्यों पीए और एसए के लिए पोस्ट प्रेफरेंस देगा अपनी, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ भाई जो रोल अदा करेगी, ये तो कल ही रिजल्ट आया आपका, इसलिए मैंने बता दिया। कुछ लोग कहेंगे भैया देंगे तो भैया दें, हमें ऐसा लगता नहीं देंगे, मैं आपको ये बता रहा हूँ। दूसरी मेन चीज़ निकल के आती है कंप्यूटर। भाई कंप्यूटर बहुत बड़ा रोल अदा करेगा। जैसे हमारे पास डाटा आया कि जिन बच्चों के 300 प्लस थे, जो बच्चे अच्छे रैंकर्स थे, 300 प्लस थे, उनका आप ले लो 500 बच्चे फेल हो गए हैं क्योंकि वो कंप्यूटर ही क्वालिफाई नहीं कर पाए। दूसरी चीज़ तो ये। तीसरी चीज़, जिन बच्चों के 260 प्लस नंबर बन रहे थे मेंस में, वैसे 4000 बच्चे कंप्यूटर में फेल हो गए। ये जो डाटा खट्टा करा है बच्चा लोगों ने, मैं उसके दम पे ही बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो 300 प्लस जिनके आए थे 500 बच्चे फेल हो गए हैं, मतलब क्वालिफाई नहीं कर पाए, डिसक्वालीफाई हो गए हैं। और 260 प्लस जिनके आए थे वो भी 4000 बच्चे कंप्यूटर में डिसक्वालीफाई हो गए। आप समझ रहे हो ना, सबको पता लग ही जाता जब वो रिजल्ट चेक कर रहे होंगे, तो मैं उसी हिसाब से बता रहा हूँ जितना हमें पता लग पाया। नेक्स्ट है भाई, लोग इसमें भी उम्मीद कर रहे थे कि कंप्यूटर में नॉर्मलाइजेशन होगा, तो मेरे भाई कंप्यूटर क्वालिफाइंग, कंप्यूटर में आपका नॉर्मलाइजेशन क्यों होगा कंप्यूटर में, ठीक है ना। तो बात करते हैं अब हम कंप्यूटर की बात हो गई, नेक्स्ट बात करते हैं हम अपने टाइपिंग की। टाइपिंग में आपको मालूम है कहीं ये टाइपिंग भी एक मेजर रोल मतलब डालेगा हमारी ये CGL 2022 की expected cut off निकालने में। क्यों भाई? क्योंकि आप ये देखो, टाइपिंग में ना 2000 डिप्रेशन चाहिए थे आपके, जिसमें कि 20% मैक्सिमम एरर अलाउड थे, ठीक है। मगर कुछ पोस्टें ऐसी थी जैसे पीए और एसए वाली, जिसमें टाइपिंग मेन रोल कर रही है, तो वहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल कैटेगरी के लिए सिर्फ 5% ही चीज़ें अलाउड हैं, ठीक है ना। टाइपिंग में जो रिलैक्सेशन है वो 5% ही अलाउड है। मतलब 2000 अगर आपके डिप्रेशन है तो बस 1900 ही, अगर 1900 से थोड़ा कम हुए तो गए आप, ठीक है।
पोस्ट प्रेफरेंस की बात मैं करूंगा अभी, मगर मैं आपको ये बता दूं जो पीए और एसए वाले बच्चे हैं उन्हीं की जो पोस्ट है, जो पीए और एसए जो हमारी पोस्टें हैं, ठीक है, ये जो आपका ग्रेड पे है 2400 ग्रेड पे वाली, यही पोस्ट है कम से कम 19,000 वैकेंसीज है, तो आधे बच्चे तो यहीं पे जाएंगे। तो आप ये समझो जो बच्चे ऑलरेडी, जैसा मेंस का इंटरव्यू लेने गए, मेंस का रिव्यू लेने गए, तो वहाँ पे ऑलरेडी कुछ बच्चे पीए ऐसे थे जो वहाँ पे आ रखे थे, ठीक है। तो पीए ऐसे वाले जो बच्चे ऑलरेडी जॉब पर है वो मेंस का आपका जो पेपर था वो देने आ रखे थे, ये 2022 वाला क्यों आ रखे होंगे, वो सेम पोस्ट में तो जाएंगे नहीं। उनको भैया कहीं किसी को एक्साइज इंस्पेक्टर चाहिए थी, किसी को इनकम टैक्स, किसी को एएसओ, किसी को ईडी, तो उनकी लड़ाई वहाँ पर है। तो वो ये अपना जो सेम पोस्ट है, सेम ग्रेड पे है पीए और एसए, ये तो नहीं फिल करेंगे वो। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, वो हायर के लिए ही जाएंगे। तो 19,000 हमारी 20,000 वैकेंसीज हैं, तो आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जो बच्चा ऑलरेडी पी ए एस ए है, अगर मैं पी ए एस ए हूँ, मैं पेपर दे रहा हूँ, तो मैं हायर पोस्ट के लिए दूंगा ना, सेम पोस्ट के लिए क्यों जाऊँगा मैं। और सेम पोस्ट में भाई ऐसे नहीं जाया जाता। अगर मैं सेम ग्रेड पे पे हूँ, मैं दूसरे ग्रेड पे पे, अगर मैं पी ए हूँ या ऐसे हूँ, मैं सेम सीजन निकाल के पी एस ए पे कैसे जा पाऊंगा, सेम ग्रेड पे पे ग्रेड पे पे थोड़ा ना जा पाऊंगा मैं, ठीक है। एनओसी वगैरह चाहिए होगा, अगर मैं हायर ग्रेड पे पे जाऊंगा तो मैं जा सकता हूँ, ठीक है। अब मैं पीए हूँ, ऐसे हूँ, मुझे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर मिल रही है, मैं तुरंत जा सकता हूँ, समझ रहे हो आप। आगे बात करते हैं हम भाई पोस्ट प्रेफरेंस की बात है। पहले आपकी मेरे हिसाब से एक कट ऑफ आएगी जो कि आपकी मई मिड तक आ जाए, फिर जब सबकी पोस्ट प्रेफरेंस भरवा लेंगे फिर आपकी आएगी असली कट ऑफ पोस्ट प्रेफरेंस भरने के बाद, ठीक है। क्योंकि कई बच्चे अभी रिजल्ट भी आ गया, कहीं भरेंगे कहीं नहीं भरेंगे, तो देखा जाएगा कि किस पोस्ट के हिसाब से क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं मेन आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ की। तो पहले बात करते हैं मेरे हिसाब से यूआर की जो कट ऑफ जानी चाहिए, मैं रॉ स्कोर बता रहा हूँ अभी, नॉर्मलाइजेशन वाला नहीं, हम कौन होते हैं बताने वाले, हम तो बस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो भाई यूआर का रॉ स्कोर जाएगा आपका 260, ठीक है, 260 प्लस पाँच प्लस माइनस लगा के चलना, माइनस पाँच। ओबीसी का 258, ईडब्ल्यूएस का 255, एससी का 240, एसटी का 230, ठीक है ना, ईएसएम वालों के 150, 160 वाले, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि नॉर्मलाइजेशन, तो नॉर्मलाइजेशन आप देख लेना, नॉर्मलाइजेशन का बेस रखा जाएगा जो आपका 7 मार्च का पेपर था हमारे हिसाब से, ठीक है। 3 मार्च वाले और जो 2 मार्च है अपना, वहाँ पे नॉर्मलाइजेशन अच्छा खासा देखा जा सकता है 3 मार्च वाले में, जिसमें 10 से 12 नंबर आपके बढ़े। अगर हम ऐसे देखेंगे तो बढ़कर आपका स्कोर 270, मतलब कि आपका जो कट ऑफ जाएगी नॉर्मलाइजेशन के बाद वो 270, 261, 268, 272 जा सकती है। मैं अभी अगर बात करूँ सिर्फ और सिर्फ रॉ स्कोर की, तो यूआर का रॉ स्कोर 260 बढ़िया है, मतलब 260 अगर किसी के यूआर में आ रहे हैं बिना नॉर्मलाइजेशन के बात कर रहे हैं हम, तो भाई वो सही है, वो सेफ है, ऐसे टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। तो हमारी 3-4 चीज़ें थी जिससे हमने एक्सपेक्ट करा, जैसे कि अभी हमने जो आपका रैंक आईक्यू है वहाँ पर भी कुछ चीज़ें देखी हैं, ठीक है। हमने बात करी अभी जो 2021 में जो सिलेक्शन हो गया उसके दम पर, मतलब उसको बेस रख के, कंप्यूटर को बेस रख कर, फिर पी आर एस ए की पोस्ट को रख के, फिर टाइपिंग को रख कर, फिर पोस्ट प्रेफरेंस को रख कर, तो मैं मेरे हिसाब से जो आपका रॉ स्कोर है मतलब सीजीएल की एक्सपेक्टेड 2022 वाले की जो कट ऑफ वो रॉ स्कोर 260 जाएगा। अगर आप लोगों को जानना है कि सर मेरा ओबीसी है, मेरा ये है, तो आप नीचे कमेंट करो, मेरे से जितना हो सकेगा मैं आपको बताऊंगा। और अगर आप लोगों को जानना है कि 2023 के लिए हम कैसे प्रिपेयर करें इंग्लिश को, मैथ्स को, रीजनिंग को, जीके को, आपका एमटीएस भी आ रहा है, तो आप मुझे नीचे पिन कर देना कमेंट, मैं आपको बताऊंगा। नीचे टेलीग्राम लिंक है भाई, वो ज्वाइन कर लेना। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.
Like, share and subscribe.